नमस्कार मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, अभी हम पढ़ रहे हैं यूथ कॉम्पीटिशन टाइम्स के हिंदी विषय में प्रश्नोत्तरी, जो कि इकाई तीन चल रही है अभी इसमें, और उसके पहले इकाई तीन के छः वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, और उससे पहले भी इकाई एक और दो हिंदी साहित्य का इतिहास और आदिकाल हो चुका है। अब भक्तिकाल के भी हम 300 प्रश्न से अधिक कर चुके हैं। अब हम बिना समय गवाए इसको आगे बढ़ाते हैं, और अगर यह श्रृंखला आपको अच्छी लग रही है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आपको नए वीडियोस की पूरी जानकारी मिल जाए। और साथ में हम mppsc की भी पढ़ाई कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं mppsc assistantprofessor के जो पाठ्यक्रम है उसके अनुसार, तो अगर आपको कोई सहायता मिल सके इसलिए आप इसको, इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। हम बिना समय गवाए आगे पढ़ते हैं। हिंदू मग पर पाँव न राख्यो, का बहुते जो हिंदी भाख्यो। यह अवधी भाषा में है, किस बोली में है ये पूछा गया है, अवधी भाषा में है। यह लेखक नूर मोहम्मद की पंक्तियाँ हैं। इनकी पंक्ति अनुराग बांसुरी से उल्लिखित हैं, अर्थात ये पंक्तियाँ उल्लिखित हैं, लिखित हैं अनुराग बांसुरी में। इस रचना में हिंदी भाषा के प्रति मुसलमानों का भाव प्रकट होता है। जब नूर मोहम्मद पर हिंदी का समर्थन करने का आरोप लगा तो उन्होंने इस पंक्ति के द्वारा अपनी सफाई दी थी। अगला प्रश्न है, प्रेम मार्गी कवि नहीं है। प्रेम मार्गी कवि नहीं है, सूरदास नहीं है, क्योंकि साख्य भाव से उन्होंने कृष्ण का, कृष्ण की अपने काव्य की रचना की है। बाकी जो मलिक मोहम्मद जायसी, मुल्ला दाऊद, मंझन जो हैं वे प्रेम मार्गी कवि हैं। और सूरदास की कुछ रचनाएँ लिखी हैं यहाँ पर, सूर सागर, साहित्य लहरी, सूर सरावली, और जायसी की और मुल्ला दाऊद और मंझन प्रेम मार्गी कवि हैं, यह बताया गया है। चंदायन जो है किसकी रचना है, सबको पता है, मुल्ला दाऊद की रचना है। चंदायन को लोर कथा या लोर कहा भी कहा जाता है। किसने कहा है? डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त में, गुप्त ने तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में चंदायन की जो थी रचना की गई थी। यह भाषा इसकी अवधी थी, इसमें चौ-, दोहा, चौपाई छंद प्रयुक्त है। अगला प्रश्न है, पद्मावत है। पद्मावत क्या है? एक त्रासदी के रूप में काव्य है, क्योंकि हम जानते हैं इसका अंत भला नहीं होता। मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत सूफी प्रेमाख्यानक काव्य धारा की सर्वश्रेष्ठ कृति है। अवधी भाषा में लिखित पद्मावत महाकाव्य एक त्रासदी है। आखिरी कलाम, अखरावट, मसलानामा, चित्ररेखा जायसी की रचनाएँ हैं।
अगला प्रश्न है, कहरा नामा किसकी रचना है? सबको पता है, जायसी की रचना है। इनकी अन्य रचनाएं पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा और मसला नामा। मध्यकालीन प्रेमाख्यानक सूफी काव्य परंपरा में अग्रणी कवि मलिक मोहम्मद जायसी हैं। चंदायन लोर कहा भी कहा जाता है चंदायन को मुल्ला दाऊद की तथा मृगावती कुतुबन की प्रसिद्ध रचना है। अगला प्रश्न है, चित्रावली किसकी रचना है? चित्रावली उस्मान की रचना है। अवधि में लिखी गई चित्रावली का नायक सुजान और नायिका चित्रावली है। शेख नबी द्वारा अवधि भाषा में रचित ज्ञानदीप नामक प्रेमाख्यानक प्रेम काव्य के नायक ज्ञानदीप तथा नायिका देवयानी है। कासिम शाह की रचना हंस जवाहिर के नायक राजा हंस और नायिका रानी जवाहिर हैं। नूर मोहम्मद की रचनाएं अनुराग बांसुरी और इंद्रावती है। पद्मावत जो है उसकी विधा क्या है? पद्मावत की विधा प्रबंध काव्य है। भक्तिकाल की प्रेमाख्यानक काव्य धारा के अग्रणी कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा पद्मावत प्रबंध काव्य रचित है। इसमें चित्तौड़ के राजा रत्नसेन और सिंघल की राजकुमारी पद्मावती के प्रेम, विवाह और विवाहेतर जीवन का मार्मिक चित्रण है। पद्मावती महाकाव्य के अतिरिक्त जायसी ने अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरानामा और मसलानामा नामक काव्य ग्रंथों की रचना की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ज्ञानदीप का रचनाकार कौन है? ज्ञानदीप का सबको पता है, शेख नबी रचनाकार हैं। उन्होंने सोलह सौ उन्नीस ईस्वी में इसकी रचना की थी। चित्रावली उस्मान की रचना सोलह सौ तेरह ईस्वी में, हंस जवाहिर कासिम शाह की रचना है, अनुराग बांसुरी और इंद्रावती नूर मोहम्मद की रचना है। ये सभी सूफी काव्य परंपरा की प्रमुख रचनाएं। इन सभी रचनाओं का अवधि भाषा का प्रयोग और प्रयुक्त छंद दोहा चौपाई है। ज्ञानदीप, चित्रावली, हंस जवाहिर, अनुराग बांसुरी और इंद्रावती। इंद्रावती पहले प्रकाशित लिखी गई थी, अनुराग बांसुरी बाद में। मधुमालती के रचनाकार हैं, मधुमालती के रचनाकार मंझन हैं। मधुमालती हिंदी सूफी प्रेमाख्यान काव्यधारा परंपरा के कवि मंझन की रचना है। इसमें नायक नायिका के प्रथम दर्शन दर्शन दर्शनजन्य प्रेम के साथ साथ पूर्व जन्म के प्रणय संस्कारों की महत्ता दिखाई गई है। मधुमालती में मनोहर और मधुमालती की प्रेम कथा के समानांतर प्रेमा और ताराचंद की भी प्रेम कथा चलती है। प्रेमाख्यान काव्य परंपरा के सर्वप्रमुख कवि मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरानामा, मसलानामा आदि काव्य ग्रंथों की रचना की। मुल्ला दाऊद ने चंदायन मूल कथा लोर कहा, मूल नाम लोर कहा और लोर कथा है नामक काव्य ग्रंथ की रचना की है।
कुतुबन ने मृगावती नामक काव्य की रचना की है। अखरावट काव्य कृति के रचयिता कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी हैं। अखरावट की काव्यकृति के रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी हैं। भक्ति काव्यधारा की प्रेमाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि मलिक मोहम्मद जायसी ने ठेठ अवधि में निम्नलिखित रचनाएँ की हैं, जिसमें अखरावट, पद्मावत, आखिरी कलाम प्रसिद्ध हैं, जबकि कुतुबन ने मृगावती लिखी है। मंझन की मधुमालती और उस्मान ने चित्रावली नामक सूफी काव्यकृतियाँ लिखी हैं। अगला प्रश्न है, भक्तिकालीन सूफी काव्यधारा की विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से एक विशेषता गलत है, उस गलत विशेषता को चुनिए। इस काव्यधारा, पहला ऑप्शन है, इस काव्यधारा के सभी कवि मुसलमान तथा विदेशी थे, यह गलत है। इस काव्यधारा के जो सभी कवि मुसलमान नहीं थे, वो विदेशी भी नहीं थे। कुछ कवि भारतीय मुस्लिम थे, विदेशी नहीं थे। कुछ कवि ज़्यादातर मुसलमान थे, लेकिन कुछ कवि जो थे उसमें हिंदू भी थे। अगली विशेषता पढ़ लेते हैं, ये तीनों विशेषताएँ सही हैं तो इन्हें पढ़ना आवश्यक है। इस काव्यधारा के सभी कवियों ने हिंदू प्रेमी प्रेमिकाओं की प्रेम कथा का काव्यात्मक चित्रण प्रस्तुत किया। इस काव्यधारा के कवियों ने अवधी और राजस्थानी में रचनाएँ की, बिल्कुल सही है। इस काव्यधारा के कवियों ने सिर्फ प्रबंध काव्य ही लिखे, ये भी सही है। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कवि ने सिर्फ अवधी भाषा में ही रचना की है। किसने की है? जायसी ने की है। बाकी कबीर, सूर, तुलसी, इन लोग इन लोगों ने, तुलसीदास ने तो अवधी और ब्रज में लिखा है, सूरदास ने ब्रज अवधी दोनों में लिखा है, कबीरदास ने तो सदुक्कड़ी भाषा में लिखा है, पंचमेल खिचड़ी भी कहते हैं उसे, लेकिन जायसी ने केवल ठेठ अवधी और अवधी में लिखा है। भक्ति काल के सूफी प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा के सर्वप्रमुख कवि मलिक मोहम्मद जायसी ने अपनी रचनाओं में सिर्फ अवधी भाषा का प्रयोग किया है। अवधी भाषा के प्रयोग की दृष्टि से जायसी रामचरितमानस के प्रणेता गोस्वामी तुलसीदास के पथ प्रदर्शक थे। पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, कहरानामा, चित्ररेखा, मसलानामा और कन्हावत जायसी की प्रमुख कृतियाँ हैं। अगला प्रश्न है, रोज़तुल हकायक के रचयिता कौन हैं? रोज़तुल हकायक के रचयिता नूर मोहम्मद हैं। नूर मोहम्मद ने ने ही इंद्रावती और अनुराग बांसुरी भी लिखी है। इंद्रावती जो है उन्नीस सौ सत्रह सौ चवालीस ईस्वी में लिखी गई है और अनुराग बांसुरी सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लिखी गई है। चित्रावली उस्मान ने लिखी है सोलह सौ तेरह ईस्वी में। ज्ञानदीप जो है शेख नबी ने लिखी है और हंस जवाहिर जो है कासिम शाह की रचना है। नूर मोहम्मद की रोज़तुल हकायक नामक ग्रंथ फारसी भाषा में लिखा गया है तथा अन्य सभी रचनाएं अवधी भाषा में रचित काव्य ग्रंथ हैं, प्रेमाख्यानक काव्य ग्रंथ हैं। रोज़तुल हकायक जो है फारसी भाषा में लिखा गया है, याद रखिएगा। हिंदी भाषा, अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में रचना करने पर किस सूफी कवि को मुसलमानों का उपालंब सुनने को मिला था? यह हमें पता है, अभी हमने प्रश्न पढ़ा था नूर मोहम्मद। नूर मोहम्मद ने इससे पहले अपनी रचना में फिर उसके लिए एक पद लिखा था अपनी रचना में। अभी हमने प्रश्न पढ़ा था, उसको फिर से देख लेते हैं। हिंदू मग पर पाँव न राख्यो, का बहुते जो हिंदी भाक्यो, यह उन्होंने लिखा था अनुराग बासुरी में। तो नूर मोहम्मद इसका उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। चंदायन का जो प्रकाशन वर्ष है, इनके रचना कालों से हमें जोड़ना है। चंदायन का प्रकाशन वर्ष है तेरह सौ उन्यासी, मृगावती का प्रकाशन वर्ष है पंद्रह सौ तीन, मधुमालती का है पंद्रह सौ पैंतालीस और पद्मावत का है पंद्रह सौ चालीस। उत्तर हुआ बी, एक दो तीन चार, इसकी कूट संख्या हो गई। फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। चंदायन तेरह सौ उन्यासी, मृगावती पंद्रह सौ तीन, मधुमालती पंद्रह सौ पैंतालीस, मंझन की रचना है पद्मावत पंद्रह सौ चालीस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कवियों में से किसने प्रेमानख्य प्रेमाख्यानक काव्य की रचना नहीं की है? आपको पता ही है, इन सब में नाम अलग ही दिख रहा है। अब्दुल कादिर का, अब्दुल कादिर ने प्रेमाख्यानक काव्य की रचना नहीं की है, जबकि मुल्ला दाऊद ने चंदायन की, जायसी ने पद्मावत की और उस्मान ने चित्रावली की रचना की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्यांश में विरह की किस दशा का वर्णन है? यह तन जारों छार कै, कहों के पवन उड़ाओ, मकुते ही मारग उड़ी परे, कंत धरे जह पाओ। इसमें अभिलाषा जो है, विरह की अभिलाषा दशा है। यह तन जारों छार के, कहों के पवन उड़ाओ, मकुते ही मारग उड़ी परे, कंत धरे जह पाओ। उपर्युक्त पद्य काव्यांश में विरह की अभिलाषा दशा का वर्णन है। उक्त पंक्ति जायसी के द्वारा रचित पद्मावत से उद्धृत है। जायसी द्वारा रचित ग्रंथ है पद्मावत, पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम। अगला प्रश्न है, मोहिका हसेसी के कोह रही, किसने किससे कहा है? यह कहा है जायसी ने शेरशाह से।
कि मेरे ऊपर हंस रहे हो या उस कुम्हार के ऊपर जिसने मुझे बनाया। जायसी काने और देखने में कुरूप थे। कहते हैं कि शेरशाह ने इनके रूप को देखकर हंस, इन पर हंस दिया था। इस पर जायसी ने शेरशाह से कहा, मोहि का हसेसी के कोह रही, अर्थात मुझ पर हंस रहे हो या उस बनाने वाले कुम्हार पर या ईश्वर पर। इस पर शेरशाह बहुत लज्जा हुआ, लज्जित हुआ और उनसे क्षमा प्रार्थी भी हुआ। अनअलक मैं ही ब्रह्मा हूँ की घोषणा किसने की है? सबको पता है, मंसूर ने कही है। मंसूर एक कवि और तसव्वुफ सूफी के प्रवर्तक विचारों में से, विचारकों में से एक थे, जिनको सन उन्नीस सौ बयासी बाईस में अब्बासी खलीफा अल मुकद्दर के आदेश पर बहुत पड़ताल करने के बाद फांसी पर लटका दिया गया था। इनको अनअल हक अनहलक मैं ही ब्रह्मा हूँ, मैं ही ब्रह्म हूँ के लिए जाना जाता है, जो भारतीय अद्वैतवाद के हम ब्रह्मास्मि के बहुत करीब है। 1922 नहीं होगा, ये 922 होना चाहिए, और आप पढ़ लीजिएगा इसके बारे में। कुतुबन के गुरु का नाम क्या था? शेख बुरहान कुतुबन के गुरु का नाम था। कुतुबन शेख बुरहान के शिष्य थे और जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रित कवि थे। ये सूफी के प्रेम काव्य परंपरा के कवि थे। इनका प्रसिद्ध ग्रंथ ग्रंथ जो है मृगावती है। इस ग्रंथ में लौकिक प्रेम की आड़ में अलौकिक प्रेम की बड़ी सुंदर अभिव्यंजना हुई है। कवि की भाषा अवधि तथा छंद दोहा और चौपाई है। अगला प्रश्न है, सूफी कवियों का सबसे प्रिय अलंकार कौन सा है? समासोक्ति अलंकार है। रसरतन के रचयिता कौन से हैं? कौन है? रसरतन पुहकर ने लिखी है। पुहकर कवि जहांगीर के समय में थे। कहते हैं कि जहांगीर ने किसी बात पर उन्हें आगरे, आगरा में कैद कर लिया था। वहीं कारागार में इन्होंने रसरतन नामक ग्रंथ संवत सोलह सौ तिहत्तर ईस विक्रम संवत में लिखा, जिस पर प्रसन्न होकर बादशाह ने इन्हें कारागार से मुक्त कर दिया था। रसरतन पुहकर ने लिखा है। अगला प्रश्न है, सूफी काव्य पद्धति का अंतिम ग्रंथ कौन सा है? यह इंद्रावती है। किसकी रचना है? नूर मोहम्मद की इंद्रावती है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि इसमें नहीं लिखा है रा, लेकिन रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि इंद्रावती से प्रेमाख्यानक सूफी काव्यों की जो श्रृंखला है यहाँ पे समाप्त मानी जानी चाहिए। सूफी काव्य आचार्य जी हाँ लिखा है इसमें। आचार्य शुक्ल ने नूर मोहम्मद कृत इंद्रावती को सूफी आख्यान काव्यों की अखंडित परंपरा की समाप्ति माना है। इंद्रावती में कालिंजर के राजकुमार राजकुंवर और आगमपुर की राजकुमारी इंद्रावती की प्रेम कहानी है। नूर मोहम्मद द्वारा रचित अन्य ग्रंथ हैं अनुराग बांसुरी, रोजतुल हकायक, जो कि फारसी भाषा में लिखा गया है। अगला प्रश्न है, पद्मावत में रतन सेन किसका प्रतीक है? रतन सेन जो है मन का प्रतीक है जो इधर उधर भटकता रहता है। जायसी द्वारा रचित ग्रंथ पद्मावत में पात्रों का प्रतीकार्थ इस प्रकार है। चौदह भुवन मानव पिंड है, चित्तौड़ शरीर है, रतन सेन मन है, सिंघलदीप हृदय है, पद्मावती बुद्धि है, हीरामन तोता गुरु है, नागमती जो है भोग विलास या संसार का प्रतीक है। अगला प्रश्न है, मलिक मोहम्मद जायसी के प्रसिद्ध प्रबंध काव्य का क्या नाम है? सभी को पता है, पद्मावत इनका ग्रंथ है, सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ है प्रेमाख्यानक काव्यों का। पद्मावत में कुल सत्तावन खंड हैं। इनका प्रिय अलंकार उत्प्रेक्षा है। जायसी द्वारा रचित महत्वपूर्ण ग्रंथ है अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरानामा, मसलानामा, कन्हावत आदि। मृगावती के रचनाकार कुतुबन, मधुमालती के रचनाकार मंझन, परमाल रासो के रचनाकार जगनिक हैं, जिसे आल्हाखंड के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, सूफी काव्य परंपरा का एक ग्रंथ है इंद्रावती, इसके रचनाकार थे नूर मोहम्मद। इन्होंने ही अनुराग बांसुरी भी लिखी है। इंद्रावती और अनुराग बांसुरी। सूफी काव्य परंपरा के ग्रंथ इंद्रावती के रचनाकार नूर मोहम्मद हैं। इस ग्रंथ में कालिंजर के राजकुमार राजकुंवर और आगमपुर की पुर की राजकुमारी इंद्रावती की प्रेम कहानी है। आचार्य शुक्ल ने नूर मोहम्मद द्वारा इंद्रावती से सूफी आख्यान काव्यों की अखंडित परंपरा को की समाप्ति मानी है। इनके द्वारा रचित अन्य ग्रंथ अनुराग बांसुरी और रोज़तुल हकायक है। अगला प्रश्न है, जायसी किस धारा के कवि हैं? जायसी प्रेमाख्यानक काव्य धारा के कवि हैं। पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम जायसी की प्रमुख कृतियाँ हैं। इनकी सर्वप्रसिद्ध रचना पद्मावत है, जिसमें चित्तौड़ के शासक रतन सेन और सिंघलदीप सिंघल देश की राजकन्या पद्मिनी की प्रेम कथा का वर्णन है। अगला प्रश्न है, इनमें से जायसी की कौन सी रचना नहीं है? चित्रावली नहीं है। चित्रावली जायसी की रचना नहीं है, बल्कि चित्रावली उस्मान की रचना है जो अवधी भाषा में रचित है। आखिरी कलाम, अखरावट और पद्मावत इनकी रचना है। चित्ररेखा भी है, कहरा नामा भी है, मसला नामा भी है, कन्हावत भी है इनकी रचना। भक्तिकाल के निर्गुण धारा के प्रेम मार्गी शाखा के प्रमुख कवि मलिक मोहम्मद जायसी हैं। पद्मावत को समासोक्ति किसने कहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है पद्मावत को समासोक्ति काव्य, जबकि शंभुनाथ सिंह ने पद्मावत को प्रतीकात्मक काव्य कहा है। शंभुनाथ सिंह ने पद्मावत को प्रतीकात्मक काव्य कहा है। अगला प्रश्न है, सूफी प्रेमाख्यानक काव्यों रचनाओं की भाषा कौन सी होती थी? अवधि होती थी अधिकतम।
मलिक मोहम्मद जायसी की भाषा अवधी के लोक प्रचलित मुहावरों और लोकोक्तियों से युक्त है। जायसी ने पद्मावत में ठेठ ग्रामीण अवधी भाषा का प्रयोग किया है। मलिक मोहम्मद जायसी को जायसी कहा जाता है क्योंकि वे जायस नामक स्थान के निवासी थे। हमने पहले भी पढ़ा है, उत्तर प्रदेश के रायबरेली बरेली ज़िले के जायस नामक स्थान पर उनका जन्म हुआ था। जायस नगर में जन्म लेने के कारण ही ये जायसी कहलाए। जायसी ने खुद अपनी रचना में अपने निवास स्थान का उल्लेख किया है। जायस नगर मोर स्थानु, तह आय कवि कीन बखानु। अधिकांश विद्वान जायसी के जन्म स्थान को जायस ही मानते हैं। प्रेम के पीर के कवि जायसी ने आखिरी कलाम, पद्मावत तथा अकरावट नामक काव्य कृतियों की रचना की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पात्रों को उनकी रचनाओं के साथ सुमेलित कीजिए। मैना जो है कहाँ से जुड़े हुए हैं? वो चंदायन से जुड़ी हुई हैं। मैना चंदायन से जुड़ी हुई हैं पात्र के रूप में। ऋतुवर्ण जो है ईश्वरदास की सत्यवती कथा से जुड़े हुए हैं और रुक्मणी जो है हमारे कुतुबन से जुड़ी हुई हैं, जिनकी रचना है मृगावती। और राघव चेतन जो हैं हमें पता है पद्मावत से ही जुड़े हुए हैं। तो कूट संख्या क्या हुई? कूट संख्या पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का पहला और चौथे का चौथा। मैना, चंदायन, लोर मुल्ला दाऊद की रचना है। सत्यवती कथा ईश्वरदास ने लिखी, जिसमें ऋतुवर्ण और सत्यवती हैं। मृगावती कुतुबन की रचना है पंद्रह सौ एक ईस्वी में। रुक्मणी और राजकुमार की रचना है। पद्मावत जो है जायसी की है। राघव चेतन, रतन सेन, पद्मावती और नागमती इनके पात्र हैं। हंस जवाहिर जो है कासिम शाह ने लिखी है। हंस और जवाहिर की कहानी है, क्षमा कीजिए काव्य है, कथा है। अगला प्रश्न है तीन सौ अड़तीसवां प्रश्न है, जायसी के श्रृंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है, शारीरिक गौण है। यह कथन किस आलोचक का है? जायसी के श्रृंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है, शारीरिक गौण है, यह कथन रामचंद्र शुक्ल का है। जायसी सूफी काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। जायसी के श्रृंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है, शारीरिक गौण है, यह कथन रामचंद्र शुक्ल जी का है। जायसी सूफी काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, पद्मावत में पद्मिनी प्रतीक है, किसकी प्रतीक है? परम सत्ता की। प्रेमानक प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा के प्रसिद्ध कवि मलिक मोहम्मद जायसी की रचना पद्मावत है, जो 1540 ईस्वी में लिखी थी। यह एक प्रबंध काव्य है। इसके भागों की भागों को खंड कहा गया है।
इसमें कुल सत्तावन खंड हैं। यह दो भागों में विभाजित है, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। इसका पूर्वार्ध काल्पनिक और उत्तरार्ध ऐतिहासिक है। पद्मावत में पद्मिनी परम सत्ता की प्रतीक है। नागमती दुनिया धंधा या सांसारिकता, सुआ गुरु का जो प्रतीक है, राघव शैतान का प्रतीक है और अलाउद्दीन माया का प्रतीक है। अगला प्रश्न है, साधना की चार अवस्थाओं शरीयत, तरीकत, हकीकत, मार्फत का संबंध है सूफी साधना से। इसका उत्तर है बी, सूफी साधना से। सूफी साधना की चार अवस्थाओं का संबंध बताया है। सूफी मत के अनुसार ईश्वर एक है, उसका नाम एक है, आत्मा और ईश्वर में कोई अंतर नहीं। आत्मा तो स्वयं को ईश्वर के सामने एक बंदे के रूप में प्रस्तुत करती है और बंदा प्रेम के सहारे ईश्वर तक पहुँचने के लिए चार सोपानों को पार करता है। सूफी मत के अनुसार ये चार सोपान हैं, शरीयत, तरीकत, हकीकत और मार्फत। अगला प्रश्न है, सूफी मत के वर्णित साधक की चार अवस्थाओं शरीयत, तरीकत, हकीकत, मार्फत की भारतीय भक्ति मार्ग के साथ सही क्रम में संगति कीजिए। अर्थात यह भारतीय भाषा में इन्हें क्या कहा जाता है? तो शरीयत में आचरण लिया जाता है, फिर तरीकत में उपासना ली जाती है, फिर हकीकत में सत्यबोध होता है, फिर मार्फत में सिद्धावस्था होती है। सूफी के मत, सूफी मत में वर्णित साधकों की चार अवस्थाओं में शरीयत, तरीकत, मार्फत, हकीकत की भारतीय भक्ति मार्ग के साथ सही क्रम संगति होगी आचरण, उपासना, सत्यबोध और सिद्धावस्था। साधक की प्रथम अवस्था नासूत कहलाती है, जिसमें वह शरीयत का अनुसरण करता है। दूसरी अवस्था मलकत कहलाती है, जिसमें साधक तरीकत या उपासना में प्रवृत्त होता है। तीसरी अवस्था जबरूत है, जहाँ पर आरिफ बन जाता है, अर्थात मारिफत या सत्यबोध होता है। यह गलत लिखा है मार्फत, इसमें हकीकत होगा। और चौथी अवस्था लाहूत है, जहाँ पहुंचकर उसे हकीकत, जबकि मार्फत चौथी अवस्था है। इसमें थोड़ा सा आगे पीछे कर दिया उन्होंने, आप फिर भी पढ़ लीजिएगा एक बार अपने स्तर पे। जायसीकृत पद्मावत है, जायसीकृत पद्मावत है, इन चारों काव्यों में से एक रूपक काव्य है। ये अलग अलग प्रकार के काव्य पूछ रहे हैं वो। पुराण पुराण काव्य, धर्म काव्य, रूपक काव्य, चंपू काव्य। ये रूपक काव्य है। पद्मावत उच्च कोटि का प्रबंध काव्य है। डॉक्टर नगेंद्र ने इसे प्रतीकात्मक या रूपक काव्य कहा है। अर्थात यह डॉक्टर नगेंद्र के कहे अनुसार प्रश्न बनाया गया है, उन्होंने क्या कहा है, तो ये एक रूपक काव्य है। समासोक्ति काव्य भी कहा है। अगला प्रश्न है, प्रेमाख्यान काव्य परंपरा की प्रमुख रचनाओं का सही क्रम क्या है?
चंदायन, मृगावती, पद्मावत और मधुमालती। चंदायन सभी को पता है, सबसे पहली लिखी गई थी तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में मुल्ला दाऊद के द्वारा, तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में। फिर मृगावती लिखी गई थी पंद्रह सौ एक ईस्वी में, फिर पद्मावत पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में और मधुमालती पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में मंझन के द्वारा लिखी गई थी। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का प्रथम कवि किसे माना है? कुतुबन को माना है। रामचंद्र शुक्ल ने प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का पहला कवि, प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का प्रथम कवि और उनकी रचनाएँ मानने वाले विद्वानों की सारणी निम्नलिखित है। गणपति चंद्रगुप्त ने असायत की हंसावली को पहला कवि माना है, के पहली काव्य कृति मानी है गणपति चंद्रगुप्त ने, और डॉक्टर नगेंद्र ने हंसावली को पहला काव्य ग्रंथ माना है प्रेमाख्यान काव्य परंपरा में। तेरह सौ सत्तर इसकी प्रकाशन वर्ष है। रामकुमार वर्मा ने चंदायन मुल्ला दाऊद के द्वारा लिखी गई जो रचना है उसको पहली रचना माना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ईश्वर दास सत्यवती कथा को पहले काव्य ग्रंथ माना है प्रेमाख्यान परंपरा का। रामचंद्र शुक्ल जो है कुतुबन के द्वारा लिखी गई मृगावती के द्वारा पहली रचना मानते हैं। मृगावती कुतुबन के द्वारा लिखी गई थी पंद्रह सौ एक ईस्वी में, उसको रामचंद्र शुक्ल ने पहला ग्रंथ माना है प्रेमाख्यान कर परंपरा का। अगला प्रश्न है, कौन सी कृति जायसी की है? जो आपको पता है कन्हावत वो मलिक मोहम्मद जायसी की काव्य कृति है। बाकी मधुमालती मंझन की है, मृगावती कुतुबन की है, अनुराग बांसुरी नूर मोहम्मद की है। अगला प्रश्न है, कवियों के साथ सुमेलित कीजिए इन रचनाओं को। हंसावली असायत की है, आपने अभी पढ़ा है। चंदायन मुल्ला दाऊद की है, सत्यवती कथा ईश्वरदास की है, मृगावती जो है कुतुबन की है और उस्मान की चित्रावली है, ये जो कि इसमें नहीं दिया गया। उत्तर हुआ ए, कूट संख्या। अगला प्रश्न है, सूफी काव्य का उद्देश्य है। सूफी काव्य का उद्देश्य है प्रेम निरूपण, काव्यशास्त्र निरूपण, इस्लाम धर्म का प्रचार और राष्ट्रीय चेतना। तो उत्तर हुआ प्रेम निरूपण। सूफी काव्य का उद्देश्य प्रेम के माध्यम से ईश्वर की प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त करना है। इसमें स्त्री को परमात्मा, पुरुष को आत्मा के रूप में चित्रित किया गया है। अतः सूफी काव्य सर्वप्रमुख उद्देश्य प्रेम निरूपण है। अगला प्रश्न है, प्रेम चिंगारी किसकी रचना है? प्रेम चिंगारी अली शाह की रचना है, जिसमें इन्होंने उत्तर में नहीं दिया है, विकल्पों में नहीं दिया है। शेख निसार की रचना यूसुफ जुलेखा है और शेख नबी की जो रचना है वो ज्ञानदीप है। अगला प्रश्न है, रचनाओं को कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। मृगावती जो है अभी हमने पढ़ा था, कुतुबन की है, चौथा पहले का चौथा। मधुमालती जो है मंझन की है, दूसरे का पांचवा हुआ। चंदायन जो है मुल्ला दाऊद की है, तीसरे का दूसरा हुआ। अखरावट जो है जायसी की है, चित्रावली उस्मान की है। तो उत्तर हुआ सी, पहले का चौथा, दूसरे का पांचवा, तीसरे का दूसरा और चौथे का पहला। अगला प्रश्न है, जायसी ने अपनी किस काव्यकृति में कयामत का वर्णन किया है? आखिरी कलाम। आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन तथा मुगल बादशाह बाबर की प्रशंसा की है। अखरावट में वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर सिद्धांत संबंधी तत्वों से भरी चौपाई है। कहरानामा जो है आध्यात्मिक विवाह का वर्णन है, यह कहरवा शैली में लिखा गया है। कहरवा शैली में लिखा गया है, यह जरूर याद रखिएगा। आध्यात्मिक विवाह का वर्णन है, ये भी याद रखना है। मसला नामा जो है ईश्वर भक्ति के प्रति प्रेम निवेदन है। अगला प्रश्न है, हुजबेरी के अनुसार फना का अर्थ क्या है? हुजबेरी के अनुसार किसी वस्तु की अपूर्णता का ज्ञान और उसे पाने की इच्छा में निरत होना, यह हुजबेरी के अनुसार फना का अर्थ है। किसी वस्तु की अपूर्णता का ज्ञान और उसे पाने की इच्छा में निरत होना हुजबेरी के अनुसार फना का अर्थ है। जब लोग ये समझते हैं, हुजबेरी ने क्या कहा है? जब लोग ये समझते हैं कि फना का अर्थ सत्ता और इस मनुष्य शरीर का नष्ट होना है, तब वे भूल करते हैं कि फना का वास्तविक मतलब यह है कि त्रुटियों के प्रति मनुष्य सचेतन हो जाता है और उसकी चाहत में विरत हो जाता है। यह बिल्कुल नामुमकिन है कि परमात्मा के गुण मनुष्य के गुण बन जाएं अथवा परमात्मा के गुण मनुष्य के गुण में आ जाएं। अगला प्रश्न है, सुजान सार किस सूफी प्रेमाख्यान का नायक है? सुजान कुमार किस सूफी प्रेमाख्यान का नायक है? चित्रावली का सुजान जो है चित्रावली नामक प्रेमाख्यानक काव्य का नायक है। चित्रावली उस्मान द्वारा रचित ग्रंथ है, दोहा चौपाई में रचित है। इसमें नेपाल के राजकुमार सुजान तथा रूपनगर की राजकुमारी चित्रावली की प्रेम कथा का वर्णन है। और बाकी जो ऑप्शन है और विकल्प है उनकी भी बात कर ली जाए। मधुमालती में मधुमालती मनोहर तथा प्रेमा ताराचंद की रचना है, जो काव्य कथा है, प्रेम की कथा है, वो लिखी है। इंद्रावती में राजकुमार और इंद्रावती की कहानी है। हंस जवाहिर में हंस जवाहिर की है। अगला प्रश्न है, इनमें से सूफी काव्यधारा का कवि कौन सा नहीं है?
मुल्ला दाऊद हैं, जायसी हैं, कुतुबन हैं, लेकिन नाभादास नहीं है। उत्तर हुआ नाभादास। नाभादास ने अष्टयाम लिखी थी, ये राम भक्ति शाखा के कवि थे। अन्य कृति जो है नाभादास की भक्तमाल है। शेष कवि मुल्ला दाऊद, जायसी तथा कुतुबन प्रेमाश्रयी शाखा के सूफी कवि हैं। अगला प्रश्न है, हिंदू मग पर पाँव न राखेऊँ कौ जो बहुत ही हिंदी भाखेऊँ। इसमें उक्त कृति उक्त किस रचना और रचनाकार से संबंधित है? नूर मोहम्मद की अनुराग बांसुरी से संबंधित है, इंद्रावती से नहीं है। अनुराग बांसुरी। पद्मावत के अनुच्छेदों का नाम क्या है? खंड है। सत्तावन खंड हैं। विभाजन, विभाजित इस रचना में प्रथम खंड में चित्तौड़ के राजा रसन, रतन सेन और सिंघल राजकुमारी पद्मावती के विवाह की तक की काल्पनिक घटनाएँ तथा दूसरे भाग में ऐतिहासिक वर्णन है। पद्मावत रोमांचक शैली में लिखा गया कथा काव्य है। इसके विभिन्न पात्र दार्शनिक तत्वों के प्रतीक भी हैं। अतः इस दृष्टि से इसे रूपक काव्य भी कहा जाता है और इसे रूपक काव्य किसने कहा है? डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है, याद रखिएगा। तो ये था मित्रों हमारा यहाँ तक का वीडियो। अगला वीडियो हम जल्दी ही आपके सामने प्रस्तुत करेंगे, जो इस तीन सौ छप्पनवें प्रश्न से प्रारंभ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।